आज मैं आपसे लेफ्ट ओवर रोटी से आप बहुती टेस्टी रोल केसे बनाते हैं वह शेयर करूंगी बहुती जटपट बन जाते हैं और बहुती आसान रेसीपी है गाईज और आप देख रहे होंगे कि कितने चीजी रोल हमारे बने हैं उतने ही टेस्टी भी है तो जब ज़्यादा लाइक और चलको ज़रो सबस्क्राइब करेंगा और पास में दीवी बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भुलेगा सबसे पिल्ण में इसकी स्टॉफिंग बनालेंगे तो मैंने 100 ग्राम इतना मौOOOOOOOOला चीज लिया है अगर आपके पास ज़ीज नहीं तो आप नार्मल चीज भी ले सकते हैं मैंने इसे ग्रैट कर लिया है अब मैं इसमें वन ओनियन मैंने बारीक कट कर लिया था वो इसमें एड करा है वन कैप्सिकम में इसमें एड करूंगी बारीक कर टीवी एंड वन टोमेटो हम इसमें एड करेंगे सारी जीजे मैंने बारी बारी कट कर ली है, अब इन सारे ingredients को हम अच्छ से mix कर लेंगे ये देखे है मैंने mix कर लिया है, आब हम इसमें masala एट करेंगे मैं इसमे 1 teaspoon इतनी pizza seasoning एट करुँगी अगर आपके परस pizza seasoning नहीं है तक सिली फ्लेक्स भी आट कर सकते और वन टीजपून इतना मैं इसमें औरिगेनो एट करा है और वन पींच इतनी में ब्लैक पेपर एट करूंगी और नमक स्वाधनुसा तो अब इना मसालों को भी हम अच्छ से मिक्स कर लेंगे और ये देखिए हमारी जो स्टॉफिंग है वो एकदम बनके तयार है तो अब हम इस स्टॉफिंग को साइड में रख देंगे और मैंने फाइफ रोटी लिए है ये सूबे की रोटी थी जो की बज गई थी वो मैंने लिए है और एक बाल में मैंने टू टी स्पून इतना मेदा लिया है अब चाहे तो कॉर्ण फ्लोर या फिर आटा भी ले सकते हैं अब मैं इसका पानी डालके अच्छा सा एक पेस्ट बना लूँगी तो हम इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे तो ये देखिए मैंने पेस्ट बना लिया है और अब हम इसे भी रख देंगे अब मैंने stuffing लिए है और plate में एक रोटी लिए है अब हम इस stuffing को रोटी के center में fill कर देंगे हम बिल्कुल center में से stuffing को डाल देंगे आप अपनी अच्छा अनुसर कम ज़दा stuffing भर सकते हैं और अब में हमने जो जो मेदे का पेस्ट बनाया था ना वो लिया है अब हम इसे रोटी के तीन कॉर्णनर पे लगा देंगे हम तीनों साइड में इस पेस्ट को लगा देंगे उसके बाद में इसे टू साइड में पहले से टू साइड में फोल्ड करूंगी और उसके बाद इस टाइब से में इसका रोल बना लूँगे तो ये देखिए ये मैं रोल बना रही हूँ और इसे हम अच्छे से दबा के स्टिक कर देंगे तो ये देखिए कितने आसान तरीके से हमारा रोल बन गया है तो ऐसे ही मैं ये सारे रोल इसके बना लूँगे ये देखिए मैंने सारे रोल बना लिये हैं अब हम इने फ्राइ करेंगे फ्राइ करने के लिए मैंने एक फ्राइ पेन लिया है और उसमें हम थोड़ा सा ओल डालेंगे हम इन्हें shallow fry करेंगे तो मैं थोड़ा सा ही oil डालूंगे आप चाहे तो deep fry भी कर सकते हैं तो हम थोड़े से oil में ही इन्हें shallow fry करेंगे तो हमारा oil गर्म हो गया है और मैंने ये rolls लिए हैं जिस साइट से हमने इन्हें stick किया था ना उसी साइट से हम इन्हें रखना है ताकि हमारे जो ये rolls है वो खुले ना तो ये देखे मैंने इन्हें सारे rolls को oil में fry होने के लिए रख दिया है और अब हम इन्हें medium flame भी fry करेंगे तो थोड़ी देर के बाद अब हम हम इन्हें सारे rolls को turn कर देंगे एके करके मैं सारे rolls को turn कर दूंगे ये देखे हमारे rolls का color change हो गया है ये dark brown हो गये हैं और एकदम crispy भी दिख रहे हैं तो आप अपनी चानुसर कम ज़्यादा इन्हें fry कर सकते हैं तो अब मैं एके करके इन rolls को plate में निकाल लूँगी और आपने देखा होगा कि कितने आसान तरीके से ओट जड़पट हमारे ये rolls बनके तयार है तो अब हम इन्हें सर्व करेंगे सर्व करने के लिए मैंने एक serving plate लिया है उन्हें पर हम ये rolls को सर्व करेंगे उसके उपर में थोड़ा सा tomato ketchup डालूंगे आप चाहिए तो green chili चटनी या फिर mayonnaise भी डाल सकते हैं मैं only tomato ketchup डाल रहे हूं और अब हम इसके उपर थोड़ा सा cheese भी डालेंगे तो आप देख रहे होंगे कि कितने yummy rolls हमारे लग रहे हैं और ये देखिए कितने cheese rolls हमारे बने हैं आ रहा है ना इन्हें देखकर मुह में पानी तो आप भी leftover रोटी से बहुत ही असान तरीके से एकदम cheese roll बना सकते हैं आपके घर में जब भी रोटी बन जाए तो आप इसे बनाएए बहुत ही tasty होता है और बहुत ही जल्दी आप इन्हें बना सकेंगे तो आपको मेरी recipe पसंद आईए तो मेरे वीडियो को आप ज़्यादा like and share करेगा और मेरे चैनल निरिशास kitchen को subscribe करना बिल्कुल विवन्त भूलिएगा